पाठ्य योजना क्रमांक तैंतीस, तिथि दो आठ दो हज़ार बाईस, कक्षा सात, विषय हिंदी, क्लास पाँच अवधि पैंतालीस मिनट, दिन मंगलवार। छात्राध्यापक रवि रंजन कुमार, विद्यालय राजकीय मध्य विद्यालय तितिरा जिला। प्रकरण है दानी पेड़। सामान्य उद्देश्य में पहला बिंदु है बच्चों में भाषा के प्रति रुचि उत्पन्न करना। दूसरा बिंदु है विद्यार्थियों में कल्पना शक्ति का विकास करना। तीसरा है बच्चों में तर्क शक्ति, चिंतन शक्ति का विकास करना। चौथा बिंदु है बच्चों को पेड़ से होने वाला लाभ से अवगत कराना। विशिष्ट उद्देश्य में पहला बिंदु है बच्चों को पेड़ों के विभिन्न प्रकार के लाभों को जान सकेंगे। दूसरा बिंदु, विद्यार्थी इस कहानी के माध्यम से बच्चों को मित्रता की समझ उत्पन्न हो सकेंगे। तीसरा बिंदु, इस कहानी के माध्यम से बच्चे पेड़ के प्रति दया की भावना की जानकारी प्राप्त कर सकेंगे। सहायक शिक्षण सामग्री में चौक, डस्टर, संकेतक, रोलर श्यामपट्ट आदि। शिक्षण विधि, प्रश्नोत्तर विधि, व्याख्यान विधि। पूर्व ज्ञान, बच्चे पहले से कहानी दानी पेड़ के बारे में सामान्य जानकारी रखते हैं। प्रस्तावना प्रश्न में तीन कलम, क्रम संख्या का छात्राध्यापक क्रिया, विद्यार्थी अनुक्रिया का। पहला प्रश्न, बच्चों हम सुबह में कहाँ घूमने टहलने जाते हैं? तो सड़क पर, फुलवारी में, पार्क में आदि। दूसरा प्रश्न, पार्क में हमें क्या दिखते हैं? तो फूल, पेड़ आदि। तीसरा प्रश्न, पेड़ से हमें क्या क्या प्राप्त होता है? फल, फूल, लकड़ी आदि। चौथा प्रश्न, आप कोई दानी पेड़ के बारे में बताइए। तो मौन समस्यात्मक प्रश्न। उद्देश्य कथन, बच्चों आज हम लोग सेल सिल्वरस्टाइन रचित कहानी का रसास्वादन करेंगे। कठिन निवारण, शब्द अर्थ, ठूंठ, पत्ती एवं टहनी विहीन पेड़, शाखा का अर्थ डाली, टहनी, दानी का अर्थ दान देने वाला। प्रस्तुतिकरण, शिक्षण बिंदु, छात्राध्यापक क्रिया। शिक्षण बिंदु है दानी पेड़ का परिचय। विकासात्मक प्रश्न पहला, दानी पेड़ नामक कहानी के कहानीकार कौन है? दूसरा प्रश्न, पेड़ हमें क्या क्या देते हैं? तीसरा प्रश्न, पेड़ इन सब के अलावा हमें क्या देते हैं? तो विद्यार्थी अनुक्रिया में दानी पेड़ के कहानीकार हैं सेल सिल्वरस्टाइन। पेड़ हमें फल, फूल, लकड़ी और ऑक्सीजन देते हैं। इस पेड़ इन सब के अलावा हमें क्या देते हैं? तो मौन समस्यात्मक प्रश्न। शिक्षण विधि है प्रश्नोत्तर विधि। श्यामपट्ट कार्य। पेड़ हमें क्या नहीं देते? फूल, फल, लकड़ी, जलावन, छांव, ऑक्सीजन आदि देते हैं।
दूसरा शिक्षण बिंदु है व्याख्यान विधि। विद्यार्थी ध्यानपूर्वक सुनेंगे। श्यामपट्ट कार्य में पेड़ वर्षा कराने में मदद करते हैं। पेड़ पर विभिन्न प्रकार के पक्षी रहते हैं, जिससे वे फलों को दूर दूर बिखेर देते हैं। इस तरह वे दूसरे जगहों पर पौधे पनपते हैं। पेड़ वायु को शुद्ध करते हैं। पेड़ मिट्टी कटाव रोकते हैं। छात्राध्यापक कथन, दानी पेड़ व्याख्या स्पष्टीकरण। छात्राध्यापक कथन, सेल सिल्वरस्टाइन का जन्म 25 सितंबर 1930 ईस्वी को शिकागो, अमेरिका में और निधन 10 मई 1999 में हुआ। एक पेड़ था, वह एक छोटे लड़के को बहुत प्यार करता था। लड़का भी पेड़ से बहुत प्यार करता था। लड़का पेड़ के पास हर दिन आता, वह फूलों की माला बनाता, उसके तने पर चढ़ता, उसकी शाखाओं से झूलता और उसके फल खाता। फिर वह पेड़ के साथ लुका छिपी खेलता। जब वह थक जाता तो पेड़ की छांव में सो जाता। इस तरह पेड़ बहुत खुश था। समय बीतता गया, लड़का जवान हो गया। वह अब पेड़ पर खेलने नहीं आता तो पेड़ दुखी होता, जब आता तो पेड़ बहुत खुश होता। पेड़ से लड़के ने पैसे मांगे, पर वह कहा, मेरे पास पैसे तो नहीं, तुम मेरे फल को बेच दो, इससे पैसे मिल जाएंगे। पेड़ हर बार यथासंभव देता और अंततः अपना तना भी दे देता है और खुश रहता है। पुनरावृत्ति प्रश्न, छात्राध्यापक क्रिया का पहला प्रश्न, दानी पेड़ नामक कहानी के लेखक कौन है? दूसरा प्रश्न, सेल सिल्वरस्टाइन का जन्म कब और कहाँ हुआ था? गृह कार्य में पहला प्रश्न, दानी पेड़ कहानी के लेखक कौन है? दूसरा प्रश्न, पेड़ हमें क्या क्या देते हैं? नीचे अपना हस्ताक्षर, पर्यवेक्षक का हस्ताक्षर। दूसरे पेज में प्रधानाध्यापक का हस्ताक्षर। विद्यार्थी क्रिया में दानी पेड़ कहानी के लेखक सेल सिल्वरस्टाइन है। सेल सेल सिल्वरस्टाइन का जन्म कहाँ हुआ हुआ और कब हुआ? तो सेल सिल्वरस्टाइन का जन्म 25 सितंबर 1930 ईस्वी को शिकागो, अमेरिका में हुआ था।